Very good morning children, हम आज आगे अपना next स्वर पढ़ेंगे A री तक हमने पढ़ा था, तो A कितने नंबर का स्वर है? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 8 नंबर का स्वर है A ठीक है? और एक बार रिपीट कर रहीं फिर से और की कोई मात्रा नहीं होती ये हर सब्द के, हर व्यंजनवर्ण के साथ होता है जैसे कौ, तो कौ में क्या है? A है कौ तो ये ऐसे ही इसमें जुड़ा होता है आगी मातरा एक पाई च्छोटी डी की मातरा हमेशा लेफ्ट साइड से वाइं साइड से व्यंजनों में लगती है बड़े E की मात्रा हमेशा राइट साइड से आगे से व्यंजनों में लगती है चोटे O की मात्रा हमेशा जो व्यंजन वर्ण होते हैं उनके पैरों में लगती है पद में लगती है और पीछे को घूम जाती है बड़े O की मात्रा हमेशा व्यंजनों के पैरों में ही लगती है लेकिन वो आगे को घूमती है और ऐसे ही R की मात्रा भी व्यंजनों के पैर में ही लगती है जैसे small c होता है उसकी तरह ये होता है आज हमारा next स्वर है A और A की मात्रा होती है ऐसे चीके उपर से एक मात्रा ये ए जैसे को है तो को में लगा दिया ए के तो हमें मैंने आपको बार बार बता रही हूँ कि जिस ब्यंजन में जो स्वर लगता है जब हम उसका उचारण करते हैं उसको पढ़ते हैं उसको बोलते हैं तो वो हमें मतलब वो स्वर हमें उसमें सुनाई देता है वो हमें ध्यान देना पड़ेगा जैसे के, ए, सुनाई दे रहाँ जैसे यहाँ पर हम पड़ रहे थे जैसे का, तो आ, की, तो इ, फिर की तो बड़ी ए, कु, छोटा उ, पु, बड़ा उ, क्री, री अब ऐसे ही के, तो ए, तो यह ऐसे ए की मात्रा होती है यह ए होता है, और यह इसकी मात्रा होती है उपर से एक मात्रा, यह भी व्यंजनों के सिर में लगता है लेकिन आपने, जो यहाँ पर यह पाई होती है यह वाली इससे जोड़ करके ही इस मात्रा को लगाना है इधर उदर नहीं, ऐसे नहीं, कि ऐसे, यह ऐसे wrong है इसको इससे जोड़ना है जो यह यहाँ पर हमारे पास एक पाई होती है इससे जोड़ करके इसको ऐसे लिखना है इससे यह जुड़ा होना चाहिए तो आज हम पढ़ेंगे तो यहाँ पर आ से बनेवे केवल यहाँ पर ए से बनेवे सब्द हैं ए की मात्रा वाले सब्द आगे हैं तो ए से बनेवे सब्द जैसे ए को एक यानि वान फिर एड़ी ड़ो में क्या है बड़ी ए की मात्रा एड़ी फिर एक गए ए आ रहा है ए स्वर खुद आ रहा है इसमें मात्रा नहीं है, ए स्वर खुदार है, एडी, डो में बड़ी ए की मात्रा, एडी, नए, एड, आए, एकता, लाए, ए, सि, या, सो में क्या है, तालब बेशो है, इसमें छोटी ए की मात्रा, ए, शि, या, यो में आ की मात्रा, ए, शि, या, और खाए, तो इस तरह से ए से बने हुए सब्द हैं यहाँ पर इह लिख कर नाम पूरे करो जैसे जिसके आगे आएगा ए तो क्या होगया एक फिर दी है तो आगे आ जाएगा एड़ी फिर यहाँ पर है लभ बम आगे से लगा देंगे ए conspiracy फिर एक तारा इसको बुक में भरो इसको आप कॉपी में करोगे आगे ए से बने हुए सब्द कैसे ए इसमें मैंने आपको बता दिया कि ए है यह पौ है पौ में ए की मातरा तो क्या हो गया पेड पेड फिर सो में ए की मातरा तो से ए सुनाई दे रहा है से ब से फिर शे ताले बिशाओ, उसमें एकी मात्रा, सेर, फिर केले, कौमें एकी मात्रा, लौमें भी एकी मात्रा केले, पिर बेल, मेला, करेला, सेब, बेला, सवेरा, रेत, थेला, नेवला, जेब जो में एकी मात्रा, के, ला, के, ए, कप, डे, दिस तरह इनको मिला मिला करके पढ़ो और इनको समझो भी कि किस में किस की मात्रा लगी है और व्यंजनों में मात्रा लग कर उनका उच्चारर किस तरह से बदल जा रहा है, जैसे यहाँ पे रो था लेकिन आ लग गया तो रा हो गया यह वो था वो पर एकी मातर लग गई तो क्या हो गया वे हो गया यह नौ था नौ पर एकी मातर लग गई तो ने हो गया ठीक है तो चित्र का अब नेक्स्ट है चित्र का नाम चुनकर लिखो इसको पहचानो कौन से किसकी पिक्चर है यह है सेब तो तालब्य सौरी दंट कॉपी में करोगे, ओके,